हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत बढ़िया होंगे। आज का यह वीडियो भारत पे का नया सर्विस के बारे में है, जो कि postpe सर्विस। इसके बारे में मैंने आपको वीडियो बनाकर दे रखा है, जो कि पार्ट 1 और पार्ट 2 वीडियो भी हम दे रखे हैं। अब इसमें जो है बहुत सारे लोगों को क्रेडिट लिमिट मिला, जो कि बिल्कुल फ्री में मिलता है। पार्ट 2 वीडियो आप जरूर देखिएगा। अगर पार्ट 1 वीडियो नहीं देखते हैं तो पार्ट 2 वीडियो जरूर देखिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। इसके बारे में मैंने अच्छे से समझा दिया है किस तरह के बेनिफिट है, किस तरह के सर्विस है, कैसे मिलेगा, लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए, क्रेडिट स्कोर का क्या होता है, और ये सारा कुछ बता रखे हैं कि किसके साथ इनका पार्टनरशिप हो रखा है। तो पार्ट 2 वीडियो जरूर देखिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। अब हमने वो वीडियो बनाकर दिया, मेरे को 20,000 रुपये का लिमिट मिल गया, लेकिन काफ़ी सारे Telegram पर स्क्रीनशॉट भेजे गए जिसमें बताया गया कि भाई इस प्रकार के एरर आ रहे हैं, हमें कोई लिमिट नहीं मिल रहा। तो सबसे पहले मैं समझा देना चाहूँगा कि यह एरर नहीं बल्कि waitlist में आपको डाला गया है। अब आप लोग सोचोगे कि waitlist में क्यों डाला गया, कब ये हटेगा, कैसे रिमूव करेंगे। तो इसका मैं आपको बता देता हूं कि मैंने postpe को मेल किया था, ठीक है, postpe को मैंने मेल किया था। मेल में उन्होंने रिप्लाई ये दिया कि अभी जो है केवल और केवल सिलेक्टेड यूजर को मिल रहा है ये फैसिलिटी। जो यहाँ पर सिलेक्टेड यूजर है, जो इनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आती हैं, उन अनुसार से अभी लोगों को मिल रहा है। तो अभी जो है ये सर्विस नया स्टार्ट हुआ है, इनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी हार्ड होगा, जिसके वजह से काफ़ी सारे लोगों को waitlist में डाला जा रहा है। यह जो है एक क्रेडिट लाइन की सर्विस देता है, जिसमें आपको एक कार्ड भी मिलता है, क्रेडिट कार्ड की तरह इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये सर्विस बहुत अच्छे हैं, जिनको मिल गया है वो तो बहुत अच्छा है कि चलो आपको मिल गया, आप लोग बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हो, अर्निंग वगैरह भी कर सकते हो। अर्निंग के ऊपर भी वीडियो बनाएंगे, बहुत ज़्यादा इसमें अर्निंग होगा, बस थोड़ा सा आपको ट्रिक लगा लेना होगा। तो फिलहाल आप लोगों का मैसेज ना बहुत ज़्यादा आ रहा था, तो एक एक को रिप्लाई देना पॉसिबल नहीं था। मैं देखता था कि एक घंटे पहले एक को रिप्लाई दिया, फिर 10 मिनट बाद एक का मैसेज आया, फिर मतलब इनबॉक्स वगैरह सारा कुछ यही स्क्रीनशॉट से भरा पड़ा है, क्योंकि इसका बेनिफिट अच्छा था, लोग यहाँ पर इंटरेस्टेड हुए और उनका काम क्या था कि वो waitlist में डालते चले गए। जो यहाँ पर परफेक्ट है उनके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में, चाहे वो प्रोफाइल के बेस्ड हो या फिर इनकम के बेस्ड हो, मतलब पता नहीं, वो पैन कार्ड से जो फाइनेंशियल स्थिति है वो देखते हैं और क्रेडिट रिपोर्ट है वो देखते हैं, ठीक है, और क्रेडिट स्कोर वगैरह है वो तुरंत से वो चेक कर लेते हैं। तो ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में बस आपका प्रोफाइल देखते हैं और प्रोफाइल देखने के बाद यहाँ पर आपका एलिजिबल अगर आप होते हैं तो लिमिट वहां पर एक्टिवेट कर दिया जाता है। लेकिन बहुत लोगों को waitlist में डाला गया और waitlist का कोई इलाज नहीं है, जो इलाज है इन्हीं की तरफ से होगा। और यहाँ पर जो है आप लोग बाद में चलकर इसमें ट्राई कर लेना। अभी आप लोगों को waitlist में डाला जाता है तो इसका कोई भी सॉल्यूशन, कोई भी उपाय नहीं है। और यहाँ पर आप लोग नेक्स्ट मंथ से फिर एक बार ट्राई करके देखना, वहाँ पर waitlist ही रहता है या फिर आपको लिमिट मिलता है।
क्योंकि भारत पे के जो एप्लीकेशन है उस पर क्रेडिट लाइन की फैसिलिटी तो दिया जा रहा था, लेकिन काफ़ी सारे लोगों को वेट लिस्ट में डाला गया था। धीरे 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 करके जो भी वेट लिस्ट में थे उनको मिलना स्टार्ट हो गया। तो यही सर्विसेज आपको यहाँ पर मिलने वाली है। और भारत पे के मर्चेंट अकाउंट में जो क्रेडिट लाइन मिला है वो अलग है और यहाँ पर जो मिल रहा है वो अलग है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको खुलकर बता दिया हूँ कि वेट लिस्ट का भाई कोई इलाज नहीं है, आप लोग जो है कुछ दिन बाद ट्राई कर लेना, मिल जाएगा। और यहाँ पर एक एक को रिप्लाई मैं नहीं दे सका, जिसकी वजह से मैं ये डेडिकेटेड वीडियो बना रहा हूँ। छोटा सा वीडियो है लेकिन इन्फॉर्मेटिव है, ताकि आप लोग परेशान ना हो और वो एरर नहीं बल्कि waitlist का बताया जाता है। तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर करिएगा और अगर कोई सवाल हो तो वीडियो के नीचे कमेंट करना ना भूलिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ पार्ट 2 वीडियो का, वो जरूर देख लीजिएगा। पार्ट 1 देखो या ना देखो, पार्ट 2 वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए गुड बाय।